दोस्तो पूरी दुनिया को रमजान मुबारख और बस एक करोना रुपी वाइरस के माहूल में एक लॉकडाउन के माहूल में कि सातो समंदर में बैठा बैठा अभी मैं सोच रहा था कि सातो समंदर में एक अतर प्रसेंट पानी है और जंगल हैं पहाड है दो मेरे जनुमान है कि 10 से 15 पुर्ष्व में हम लोग साड़े सा स्सोओ करॉड लौग कर जो भी सातो समंदर रहते हैं और इस करोना के माहुल में जब से मैं पैदा हुआ हूँ तब से मुझे पता लगता ये सुपरपावर है ये सुपरपावर है ये सुपरपावर है ये सुपरपावर है लेकिन आज मैं बहुत बिश्वास के साथ कह सकता हूँ दोस्तों कि सुपरपावर तो एक ही है जो ये न बंडर्फिल शरीर बनाया और इस करोना के लॉकडाउन में पूरे विश्व को कम से कम ये तो पता चल गया होगा कि पैसा देश नहीं चलाता है, देश और दुनिया को चलाती है तो प्रकरती चलाती है और उसके बाद इस एक महिने में आज पूरे भारत में या पूरे विश में इस पटल को कौन चला रहा है हमारे सफाई बाले चला रहा है हमारे सिक्यूटी गाड चला रहा है हमारी नर्स बहने चला रही हमारे डॉक्टर भाई चला रहा है हमारे पुलिस भाई चला रहा है हमारे एंजियो बाले चला रहे हमारे वो ड्राइवर्स जो जिनको हम ल पर चाम भी उनका नहीं लेते हैं लेकिन वो कृष्ण रूपी सार्थी जगह जगह जहां के जानवरों से लेकर चोटी स्वक्त घखे खाने बाट रहे हैं आज आज देश को के सिस्टम को आदमी नहीं चला रहा हैं आज सेबादार चला रहे हैं और प्रिकरती नहीं दिखा दिया कि एक करोना रूपी वाइरस पूरे साड़े साथ सो करोड लोगों में धीड में भी दूसरे को अलग कर सकता है और लेकिन प्रकृति ने अपने आपको प्रदूशन रहित कर लिया आज सारे आप देखिये जंगल की सड़कों पे सारे जानवर आराम कर रहे हैं तो प्र प्रकृति में जीना सीखो और प्रकृति के लिए जीना सीखो और नेचर को प्रणाम करके जीना सीखो नेचर से पंगा मत लो नेचर ने एक बार नहीं दसों बार इस बात को प्रमारित किया है कि दस सेकेंड आपको उखाडने के लिए काफी हैं मैं दूआ करता हूं कि प्लिज प्लीज इसके बाद अगर अहम मिट चुका है तो इसके बाद प्रेम से जीना सीखें, एक दूसरे के लिए जीना सीखें, खुद के लिए जीना सीखें, अपने परिवार के लिए जीना सीखें, अपने संसार के लिए जीना सीखें, वसुद है कुटुम काम, लब यू आल